कार एक्सेसरीज बिजनस कैसे शुरू करें? इस वीडियो में हम आपको इस बिजनस के बारे में विस्तार से बताएंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले इन्वेस्मेंट कितना होगा? इस बिजनस के अंदर निवेश इस बिजनस के ऊपर ने भर करता है अगर बड़े लेवल पर शुरू करते हैं तो ज़्यादा इन्वेस्मेंट करनी पड़ती है और छोटे लेवल पर शुरू करते हैं तो कम इन्वेस्मेंट एक अच्छी कार एक्सेसरी शॉप शुरू करने के लिए लगवग 2-3 लाख रुपे खर्च करने होगे आप चाहें तो अपने बजट के हिसाब से इन्निवेश कम या जादा कर सकते हैं कार एक्सेसरी बिसनस के लिए जमीन इस बिसनस को शुरू करने के लिए आपको लगवग 300-500 स्कॉयर फीट की जरूरत होती है जिसमें आपकी शॉप और बोटाउन दोनों शामिल है कार एक्सेसरी इस आइटम लिस्ट कार एक्सेसरी इस की एक लंबी रेंज है हार्ण, सीट कवर, स्टीकर, स्टेरिंग कवर, बंपर, डैशबोर्ट पर स्टाइलिश आइटम जैसे बहुत से आइटम तो रख नहीं होगे किन-किन जरूरी लाइसंस की आवशकता होगी हर बिसनस को शुरू करने के लिए लाइसंस की जरूरत होती है इस बिसनस को शुरू करने के लिए आपको अपने बिसनस को रेजिस्टर कराना होगा और GST रेजिस्ट्रेशन भी कराना होगा प्रॉफिट कितना होगा इस बिसनस के अंदर 50-60% से ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन मिलता है तो इस हिसाब से इस business के अंदर आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं Marketing कैसे करें? किसी भी business के लिए marketing की जरूरत तो होती ही है इस business की marketing के लिए सबसे अच्छा तरीखा है publicity के लिए local TV पर आड़ चलाएं पेपर में आड़ दें color paper पर बढ़िया सा pamphlet चपा कर शेहर में बढ़वाएं ऐसे बहुत से तरीके हैं जिसे marketing कर सकते हैं आप social media platform के जरिये भी अपने business को लोगों तक पहुचा सकते हैं आज हमने आपको car accessories business की बारे में बताया जिसे शुरू करके आप अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो आज ही शुरू करें अपना खुद का business अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business ideas के लिए comment करके हमें जरूर बताएं ओकी क्रेडिट बिजनेस ओकी है